नमस्कार दोस्तों, 80 शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय dictation स्टार्ट। देश के आधे से ज़्यादा राज्यों में पेट्रोल सौ को पार कर गया। तीन राज्यों में डीजल भी सौ के पार चला गया। ऐसा पहली बार हुआ है जब ईंधन के दाम इस तरह आसमान छू रहे हैं। आए दिन पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ने से जिस कदर महंगाई बढ़ रही है, उससे केंद्र और राज्य सरकारों के भीतर कोई चिंता दिखाई ना देना हैरान करता है। देखने से ऐसा लगता है जैसे दामों को काबू करने में सरकारें लाचार हों, पर ऐसा है नहीं। हकीकत तो यह है कि पेट्रोल और डीजल के दाम सरकारी खजाना भरने का जरिया बन गए हैं। सोलह बार मई और सोलह ही बार जून में सरकारी तेल कंपनियों ने पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ाए। दाम भले पाँच पैसे से तीस पैंतीस पैसे ही बढ़ाए जा रहे हों, लेकिन इनका एकमुश्त असर भारी हो गया है। इस साल यानी सिर्फ छः महीने में पेट्रोल करीब सोलह रुपये और डीजल साढ़े पंद्रह रुपये तक महंगा हो गया। ऐसे में आम आदमी की जुबां पर अब यही सवाल है कि अब और कितने दाम बढ़ेंगे? क्या पेट्रोल डीजल सवा सौ डेढ़ सौ के आंकड़े को छू जाएगा? इस वक्त जैसे हालात हैं, उनमें पेट्रोल और डीजल के दामों में कमी के अनुसार दूर दूर तक नहीं दिखते। तेल कंपनियों का तर्क है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चा तेल महंगा होने की वजह से दाम बढ़ाना मजबूरी है।
अगर वाकई ऐसा है तो फिर कच्चा तेल जब बहुत ही सस्ता था, तब फिर उपभोक्ताओं के लिए पेट्रोल डीजल सस्ता क्यों नहीं हुआ? इसी से साबित होता है घरेलू बाज़ार में इनके दाम बढ़ाने का अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार से दामों से कोई संबंध नहीं है। इसके लिए पिछले डेढ़ दशक के दो आंकड़ों पर गौर करना होगा। 2015-16 में कच्चा तेल छियालीस रुपये सत्रह पैसे प्रति बैरल के भाव खरीदा गया था। यह एक दशक में सबसे कम भाव था। इसी तरह 2020-21 में चवालीस रुपये बयासी पैसे प्रति बैरल के भाव से खरीदा गया, जो पिछले डेढ़ दशक का न्यूनतम भाव था। लेकिन दोनों ही बार उपभोक्ताओं को कोई राहत नहीं दी गई। उल्टे केंद्र और राज्य सरकारों ने जनता की जेब से पैसा निकालना और खजाना भरना जारी रखा। अभी एक लीटर पेट्रोल के खुदरा दाम में बत्तीस रुपये नब्बे पैसे केंद्र का कर और तेईस रुपये के आसपास राज्यों का कर है, जो हर राज्य में अलग अलग है। स्टॉप। फ्रेंड्स, PDF का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़कर भी वीडियो के डेली dictation और PDF लिंक पा सकते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।